तो स्वागत एक बार फिर से आप सभी का आपके अपनी यूट्यूब चैनल टेक हाउस पर जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर आज एक इंट्रेस्टिंग से टोपिक के उपर हम बात करने वाले काफी ही यहाँ पर सभी के मन में इस सीच को लेकर काफी कन्फिजन होता है कि जो प 25-35,000 के बीच में और उससे भी कम के अंदर आपको यहाँ पर काफी बड़िया वाली क्वालेटी फोंस के अंदर केमरा के अंदर देखने को मिल जाती है तो हम यहाँ पर बात करने वाले बात करने वाले बैसिक डिफरेंस 48 मेगा पिक्सर वर्से 64 क्योंकि यही दो सेंसर क् आपको 30,000 के कीमत के फोंस के अंदर देखने को मिलते हैं तो क्या नोमल था और पैसिक डिफरेंस है वह आपको क्लिर करने वाला हूं तो आभी के सामने यहाँ पर कुछ हम फोटो के शोट भी देंगे और प्लस साथी साथ यहाँ पर जैसा डे हो गया इवनिंग शोट हो ग आपको 16 5 सबसे को सब्सक्राइब पर होता है इसकी साइज आपके अंदर जब आपको 64 में का पिक्सल सा फोटो क्लिक करते तो यहाँ पर 10-15 MB का फोटो आपको नज़र आ गाएगा और 48 से लेती हैं तो 8-12 MB का यहाँ पर आपको फोटो साइज नज़र आने वाला है और यहाँ पर दू कंपनी का मैंली सेंसर य लेकिन डिटेलिंग थोड़ी सी हमें ज़्यादा दिखती है 64 MP में अगला ही शूट यहाँ पर मैंने डेलाइट कर रखा है तो यहाँ पर जो है वाइट का फोटोस लिये हैं तो यहाँ पर भी देखते हैं इवनिंग शॉर्ट के अंदर वही जो पहले हमने फोटो के अंद देखा था कि यहाँ पर जो कलर हैं वह वाम हो जाते हैं 64 के अंदर और यहाँ पर एक नेच्रल करकी में बात कुर तो 48 में निकल कर आए हैं लेकिन वही डिटेलिंग थोड़ी सी हमें ज्यादा बैटर मिल जाती है 64 MP में तो दोस्तों नॉर्मली हम देखते हैं सारे फोटोस देखते हैं कि जो कलर है और जो डिटेलिंग वह वह किसने मैंटेन करके रखी यहाँ पर शिफोर में का पिक्सर के अंदर आपको यहाँ पर और फोड़ा सा कॉमन नदे नागवें जाता है कि जो quality आपकी dynamic range जो है वो बिलकुल फैतरिन सी आपको यहाँ पर 64 में नजर आ जाती है लेकिन जहाँ हम photo को थोड़ा zoom करते हैं तो यहाँ पर आपको काफ़े बढ़िया detail फिर से maintain करकर देने वाला है 64 MP यहाँ पर 48 में थोड़ा सी चीज गल बढ़ जाती है कि जहाँ पर आपको जो जहाते हैं आप वह अरे detailing नहीं मिलती है यहाँ पर मैंने nice shot लिए है तो यह जो है बिलकुल प्लैन तरीके से मैं फोटो क्लिक कर तो यहाँ पर 64 MP में अभी भी काफी जादा आपको आपको light नजर आ रहे होगी लेकिन जैसी इसका आप सूपर night mode देखेंगे तो यहाँ पर काफी अतरंगया तरचा जाएगी आपको बिलकुल क्लिर हो जाएगा कि किस के अंदर आपको भैतिनी सा फोटो नजर आने वाले हैं डाक mode अभी 48 में दिख रहे हैं लेकिन जैसी में यहाँ पर आपको night mode on कर दो फूंस के अंदर तो जो color और detailing जो natural आपको निकल क आना चाहिए वो यहाँ पर इस बार 48 मेगा पिक्सल के निकल कर आया और यहाँ पर थोड़ी ज्यादा light हमारी हो गई है लाइटिंग थोड़ी ज्यादा दिख जाती है 64 मेगा पिक्सल के अंदर तो इससे हमारी थोड़ी पिक्चर के quality यहाँ पर थोड़ी गड़बड़ा यहाँ पर इस बार 48 मेगा पिक्सल के जूम के अंदर quality यहाँ पर आपको काफी अच्छी निकल कर आने वाली है यहाँ रिफ्लेक्शन वाली प्रोब्लम जो होती है दिखतर हमें दिखती है कहीं पर पार्टी में होते हैं कहीं भी होते तो लाइट वगरा काफी ज्यादा हो तो यहाँ पर आप जनरल अगर कोई साभी फोन चूज करते तो आपको क्या-क्या ध्यान रखना है यहाँ पर पिक्सल लोशन के उपर इतना ध्यान मत दीजिए क्योंकि 48 से भी आपकी काफे बहतरीन से फोटो यहाँ पर आ जाते हैं लेकिन आप प्रोफेशनल फोटो शू दो Εलो करते हैं लोटो मत परोटोंग झाल आपना हैं इतना हैं यहाँ परोगल सेतरीन से जपर एक मशले दोटोंकि कारते हैं लोटोंकिजिक पोगल ज्यान जोग्टोंकिक प्रस्द्धर